हेलो मेरे एक्जाम वारियर्स आई होप आप लोग ने अपनी तयारी अच्छे से शुरू कर ली होगी और अपने जो समाजिक विज्ञान के चैप्टर से उसको अच्छे से पढ़ना शुरू कर दिया होगा है नो तो चलो मैं दीपाव अर्मा अभिफशा एजूकेशन फॉर एक्सलेंस के इस e-learning classes के exam series में आप सभी का स्वागत करती हूँ ठीक है बच्छो तो हम क्या कर रहे हैं अपना exam series March mission है ना March mission पे निकले हैं जिसमें अभी तक हमने तीन सिपाही अध्याए हैं है ना इकाई एक के तीन सिपाही अध्याए को खतम कर चुक है मतला उसमें हमने फते हासिल कर लिये अब उसको बस exam के दिन जाकर टिक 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 करके आंसर लिखने है ठीक है तो आज हम अपने exam series में आगे आए हैं March mission की तयारी में ठीक है तो यह हमें भी क्या करें कक्षा दस्वी बार भी की तयारी कर रहे हैं तो आज इस lecture में हम क्या पढ़ेंगे इकाई दो प्रताम विश्वयुद जो आपका अध्याय साथ है और कितने मार्ग से कोशन आएंगे यहां से डायरेक्ट चार तो बताओ इसको मैंने क्या कहा था याद करो भई क्या कहा था ये था हमारा र कितने मार्ग से 3 एंगे कितने घंटे पढ़ाना है एक घंटे काफी एइतना ग tee कोशन्त को दे लेंगे समन्राइय समुँघ लेंगे कि एकृप्टर में पूशा क्या है बहला है उमारी व्युद्ध है मार्श मिशन है ना उसकी तैयारी कर रहे हैं चैप्टर्स पढ़ रहे हैं उससे रोज लड रहे हैं मस्त- premature preparation कर रहे हैं maths पढ़ रहे हैं, समाजे को घियान पर रहे हैं science पर रहे हैं आई ओब आप सभी subjects को equally और secondly आपको English पहर अच्छे से ध्यान देना है बच्चे है ना जो आपको सर बताते जा रहे हैं grammar part होगे आपके lessons part होगे ऐसे तो बहुत अच्छे से अगर उसको sequence noise करते जाओगे ना English paper बहुत easy होगा बच्चे है ना या अगर देख आपको लगता है कि इस चीज़ पर topic पर बात की जाने चाहिए मैडम या क्या चीज़े है कैसे paper लिखा आपको जो भी doubt है आप comment section पर जाके हम से जूर सकते हो या अपने जितने भी queries है आपको जो मन में लग रहे है कि ऐसा कैसे किया जाए क्या जो भी एक है ना आप direct हम लोगो message करके बात कर सकते हो ठीक है बच्चों पूरे हम आपको जनकाई देंगे ठीक है चलो अपने chapter शुरू करते है ठीक है तो हमारा अध्याय कौन सा है साथ क्या प्रथम विश्वयूद्ध मेरे exam warriors करते एक दम असान है है ना कर्षा दसवी समाजे को ज्यान ठीक है चलो ये पूरे chapter का road map कि प्रथम विश्वयूद्ध क्या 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 पढ़ना है ठीक है क्या क जिसे हमने पूरा विश्वयूद्ध बोला एक दो देश रामिल थे पूरा एक महादवीब सामिल था पूरे देश रामिल थे ऐसा क्या था जिसके हमने इसको प्रथम विश्वयूद्ध क्या हुई ठीक है प्रथम विश्वयूद्ध की शुरुवात कैसे हुई तो भाई तैसा वह दें घे चुछ फढ़े थे हम लूग क्या था सच्पोंग्स को एल बनाइबरी विश्वयूं यहों तो सैनिय दिनार्श रिखले काम करना शूरू कर रे brightness फील नाचमाहि से moi Union लोग यह से क्यार अउसरे मतलब यह दिमारंत की इस दिमारे के थो बोलता है उस दिन तुसको मारने चाहना है तू मेरे साथ देगा ना हम क्या करते हम तीन चालो मिल लेते हैं अच्छा वो उस दिन तो मिले अगर वह कर दो फोन कर की बुलाऊंगा तू आएगा ना हम लोग यह करते ना एक दम बना देख या रोगा में मारे पड़ जाहू बता देव में तुसाथ दो अगले सल में तुसाथ दो ऐसा चलता है ना तो वही इन देशों में की अधिया जो हम समानत जीवन को लेकर चलो हूआ चलो देखते हैं ठीक है फिर अतिराष्टवादी भावन नाया और सेन्यमाद हम सोचते हैं कि हमारा देश सर्वक्र है हमार सब को सद लोगों को लेके निकल जाओंगा इट मिंस क्या हर को युद्ध की तैयारी पहले से कर रहा है मतलब सब को पता है कि युद्ध तो करना ही है उस टाइम के जब उनिवस्वी सदी के आप अंत को देखेंगे या बिश्वी सदी के श्रिद्वात को क्या करेगा वो आपको बदला लेगा तो यही क्या हुआ था चर्ड़ा साइकल तो यह क्या हुआ भाई आप किसी को डराओगे किसी को धमकाओगे किसी की चीजों को छीनोगे तो यह तो आएगा न भी लड़ने एक दिन तो यह लड़ेगा तो आपको भी लड़ना पड़ेगा लड़ो लड़ो सब कोई लड़ लिए तो क्या हुआ विश्वयूद ठीक है प्रथम विश्वयूद की घटनाय कैसे कैसे चीजी हुई आपने इस चेप्टर में पढ़ा होगा प्रथम विश्वयूद नहीं तकनीके जैसे तोप का प्यो प्रभाव क्या थे इसके प्रवाव क्या थे वर्साइख की संधी 172 चैप्टर में बहुत महहत्यं पून्ल्ध आपको देखने मिलेगा क्या थि यह वर्साइख की संधी के समापती हुई और जो जीटे हुए राष्ट्र थे कर आरेर हुं भाना राश्ठ उनके तो इसके द्वारा क्या हुआ, और डिडी तैयार हो गया था, ठीक है तो यह हमारा पुरा प्रथम विश्विद्य चैप्टर का समरी था, जो अपने पूरा अपने चैप्टर में पढ़ा होगा, अब इस इस के बैसेश में क्या करना है, आपको अपने चार मर्स की तैयारी कर तो अब हम क्या करते हैं इतने topic से क्या करते हैं questions निकालते हैं और question के form में क्या इस chapter को समझते हैं ठीक है तो आपको क्या बच्चे पूरज chapter में जब questions में जो बढ़ाते जाओंगी उसको एक view develop करना है कि अच्छा इस question कर से पुछा जाएगा तो इसके पिछे का reason यह था तो म इस इसरे सिम्बल सी बात है आपको बीश्वयुः की जनकारी देनीए ठीक है मैं क्या बोड़ी एए प्रत्थम विश्वयृध की जनकारी देनीए ठीक है तो चलो देखते हैं अब पहले लें देकि की के बीच हुआ और कब हुआ पहले principle कि अभ्यास है अलग-अलग Alex to लडनी रहोगा अगर लड़ाई करनी है तो बड़ी गुटो में लड़ाई होती है दो गुटो में लड़ाई होती है कि अलग लग तीन-ठीन तो फैसलिए चिर्डा जणरली दो तो यह भाई बंदू आदी क्या हुआ यहाँ पे, पूरे विश्व का बेड़ा गर्व कर दिया, ठीक है चलो देखते हैं, पहले हमारी डॉन ग्रूप कौन थी भई, जर्मन समराज्य, औस्ट्रिया हंग्री समराज्य, तुर्की समराज्य, यह एक हमारे बाबा ग्रूप थे यह अपने रादागिरी कर रहे थे, इधर कौन था, ब्रिटेन, फ्रांस, रूसी और सायूत राज्य, जो आप अभी सुने रहे थे, जनरली हम लोग ब्रिटेन का नाम सुनते हैं, फ्रांस, रूस, यूएसे, यह जो आपके जाने पहचाने नाम हैं, वो एक गुट में थे और यह जो हमको जादा नहीं समझ आए, वो दूसरे ग्रूप में थे, आपने बुक्स में इतने सारे नाम सपढ़े होंगे, आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं न बच्चे, कि यार यह किस के साथ, यह किस के साथ, तो सिंपल सा, जितने लोगों का आपने नाम सुना होग पॉपुलर कंट्रीज, ब्रिटेन, फ्रांस, रूसी समराजी यह, यह सब क्या थे, आपके एक गुट में थे, उसी अपोजिट में क्या थे, जर्मन समराजी, ऑस्ट्रेरिया, हंगरी समराजी, तुर्की समराजी, ठीक है, तो यह क्या था, दो ग्रूप्स थे, अब भई, सारे चार साल यह यह उद्ध चला बच्चे, तो समझ सकते हो, कितना भिभिनसक रहा होगा, कितने लोग मारेगे होंगे, कितनी देश बरबाद होएंगे, कितनी आर्थिक छटी होई होगी, है ना, अपने बुक बो सब पढ़ा होगा, है ना, तो exam point of view से, अभी हमें उस जन युद्ध कहा जाता है, ठीक है, तो भी पहले क्या कौन कौन से गुड़ थे, एक साइड, जर्मन समराज्य, ऑस्टरिया हंगरी समराज्य, तुर्की समराज्य, वहीं अपोजिट में कौन थे, ब्रिटें, फ्रांस, प्रोसी समराज्य, और सायूतराज अमेरिका, यह दो ग यह आ गया था, यह साब आए, लेकिन, विश्व यह क्यों, देखा जाए तो क्यों भई, तो यह जितने भी देख रहे हो, यह ठीक है, यह सब किधर के थे भई, यूरोप के थे, है न, यह कौन से हो गया हमारा, यूसे के नौर्थ अमेरिका, हमारा एक कॉंटिनेंट होगे, एक महादविप हो गया, यूरोप कॉंटि, यूरोप महादविप के लोग सब सामिल थे, और उससे में क्या था, जब आप विश्व नक्षा को देखोगे, उननीस सदी के अंत में, या विश्व सदी के प्रार यूरोप एक अपना है, इधर हमारा महादविप क्या हुआ, नौर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ठीक है, आस्ट्रिया, अफ्रिका, हमारा क्या, एशिया के देश, तो उससे में क्या थे, अधिकतर जो देश थे, क्या थे, यूरोप के उपनी वेश्वाद थे, ठीक है, तो अगर यूरोप के उपनी विश्वाद हैं है ना या मतलब समझे आपके घर में कोई आया है और वो लड़ाई कर रहा है तो आपके मजबूरी बन जाएगे कि उसका साथ दो है ना होस्टल में सब रहते हैं ठीक है अगर दो भाईयों की दो लोगों की लड़ाई हो रही है तो कुछ न कुछ उसके रूम में जितने होंगे वो लोग जाएंगे अपने रूम मेंट को बचाने के लिए तो यह वही हुआ यूरोप की उपनी विश्वाद कहां थे हमारे अफरीका में थे एशिया में थे तो जब यूरोप की देश क्या हुए यूद में भाग लिये तो क्या हुआ इन देशों के लोग भी क्या हुए वहाँ पर भाग लिये जैसे भारत है भारत किसका था ब्रिटेन का अपनी विश्वाद था तो जब ब्रिटेन के लोग लडाई कर रहे थे तो क्या किये उन्होंने भारत के लोगों को भी लडाई में शामिल किया उसके सं ने इस वाज़े अफ्रीका में थे एशिया नोग भी क्या अप्रत्यक शुरूप वहां की लडाईया हुई वहां के संसाधनों और लोगों को सैनिक कामी लिया गया क्योंकि अब जैसे भी अगर भारत ब्रिटेन तो शामिल हुआ भारत शामिल हुआ था क्या भारत लड़ने गया था क्या नहीं लेकिन भारत के लोगों को भारत के संसाधनों को क्या किया गया यूस किया गयाए इसलिए भारत भी किया था अप्रतेक्शुप से शामिल था तो ये क्या हुआ ये ऐसे हर देशोंका हुआ तो ऐसे छोटए-शोटे करते करते क्या हुआ पूरे देशomyल हो के थी ठीक यह यह यूत भूमी वायु समूद्र के उपर समूद्र के नीचे अथा सभी इस्थानों पर लड़ा गया था 1914-1918 का युद्ध एक प्रकार से सर्वांगी क्यों था जिसमें विभिन राज्यों के लगभख सभी साधनों को जुटाए गया जैसे 1914-1918 क्या किया हर देश के लोगों को उठा उठा के ले गया युद्ध करना है वांकि जो भी संसाधन थे औजार बनाने में सुरक्षा करने में पूर्ण चीचे युद्ध करे गया ये क्या आपके जमीन पे भी हो रहा है वायू सेना वह विमान आ रही है नीचे पंडू भी चल रही है जहाँ चल रहे है तो ये जल थल सेना हर तरीके से क्या हुआ ये युद्ध पूरा व्यापक रूप लिया इस युद्ध में जितनी हानी हुई थी उतनी पहले किसी युद्ध में नहीं हुई थी ना कि वह लाखों मनुष्य युद्ध में मारे गये बलकि हजारों गाउं मिट्टी में मिला दिये गये संशेप में इसके अभूतपूर फैलाओ और इसकी सरवागिक प्रकृति के करने से प्रथम विश्व युद्ध कहा जाता है ठीके ऐसा नहीं थे कि पूरे-पूरे हर देश शामिल था लेकिन इसका प्रभाव हर देश में हुआ वह कही किसी के गॉश्व बरबाद होए कहीं कि पूरे लोग मारे गये कहीं कुछ हर देश का संसाधन उप्योग कर लिए गया इसलिए यसका जो प्रभाव है वो पूरे विश्व पड़ा इसलिए इसको कहा क्या क्या किया गए प्रथम विश्वयूधय कहा गया है ना बच्चे तो आपको ये पूरे कारण लिखने होगा कि यू रोड़ simples work कि उपनी वैश्वात थे यह हरता किसी लड़ा गया था हर देश की संसाधन कि जलतल वायू में जल के अंदर हर संसाधन किस विश्वयोदे के क्या परिणाम हुए किस पर क्या प्रभाव पढ़ा वर्साइग की संधी क्या थी राश्ट संगिस्थापना हम यह सब क्या है अगले में देखेंगे ठीक है तो बच्चों आपको इस एक्जाम से इसके साथ हमसे साथ जुड़े हो रहे हैं और हर चेप्टर के अनलिसी सची से करते हुए पूरे आंसर्च की तयारी करते रहे हैं ठीक है बच्चों तो हम आगे लिए वीडियो में मिलते हैं इस चेप्टर के सेकेंड पार्ट के साथ तब तक के लिए ब्रेस्